हाथरस की बिटिया के साथ जो हैवानियत हुई उससे पूरा देश गुस्से में है, लेकिन इस दौरान पुलिस और प्रशासन की हरकत ने देश के गुस्से को और भी ज्यादा भड़का दिया है। हाथरस की निर्भया के साथ दबंगों ने हैवानियत किया। 19 साल की लड़की को इतना बड़ा जख्म दिया कि 15 दिनों की संघर्ष के बाद वो जिंदगी की जंग हार गई। बेहद मुश्किल घड़ी में जरूरत थी कि परिवार वालों के कभी न भरने वाले जख्म पर मरहम लगाया जाए, लेकिन यूपी पुलिस ने ऐसा बर्ताव कर दिया जो असहनीय पीड़ा झेल रहे घर वालों के जख्मों पर नमक लगा गया। पुलिस ने घर वालों की अनुमति के बिना ही जबरदस्ती हैवानियत की शिकार लड़की का अंतिम संस्कार कर दिया। घर वाले गुहार लगाते रहे कि 15 मिनट के लिए बेटी के आखिरी दर्शन के लिए दे दिया जाए, लेकिन पहले से ही आरोपों में घिरी पुलिस पता नहीं किस जल्दबाजी में थी कि उसने बिना किसी रीति रिवाज के ही शव को आग के हवाले कर दिया। पुलिस ने जो किया उसे अंतिम संस्कार तो बिल्कुल नहीं कहा जा सकता, इसीलिए हम इसे शव को आग लगाना ही कह रहे हैं। दिल्ली के सफदरगंज अस्पताल में मौत के बाद पुलिस शव को लेकर हाथरस पहुंची। उस वक्त रात के बारह बजकर पैंतालीस मिनट हो रहे थे। एम्बुलेंस के पहुंचते ही लोगों ने विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिया। नाराज ग्रामीण सड़क पर लेट गए। क्या महिला क्या पुरुष, हर किसी की पुलिस वालों से नोकझोंक होने लगी। एसपी और डीएम लड़की के बेबस पिता को रात के वक्त ही अंतिम संस्कार के लिए समझाने लगे, लेकिन घर वाले सुबह होने का इंतजार करना चाहते थे। अपने बिटिया को खो देने के बाद घर वालों की बस इतनी शिक्षा थी कि वो अपनी बेटी का अंतिम संस्कार रीति रिवाज के साथ करें। परिजन शव को अपने घर ले जाना चाहते थे, लेकिन पुलिस अपनी जिद पर अड़ी रही। पिता का आरोप है कि उन्हें घर में बंद कर दिया गया और पुलिस डेड बॉडी ले गई। उन्हें ये भी नहीं देखने दिया गया कि ये किसकी बॉडी है। चश्मदीदों का भी यही कहना है कि पुलिस ने परिवार वालों को अंदर बंद कर दिया और बाद में बाहर पुलिस खड़ी हो गई। पीड़िता का अंतिम संस्कार कर दिया गया।
पुलिस पुलिस वाले ने कहा कहते हैं भीतर बंद कर दे और क्या कहते उन लोगों ने दाह संस्कार
बेटी की बॉडी को लेके चले गए।
तो आपने बॉडी बॉडी देखी थी आपकी बेटी की बॉडी है?
नहीं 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 अब जी नहीं मालूम कौन की क्या है।
किसकी बॉडी लग रही थी आपको?
हमें हमें हमें।
सर, हमारे ऊपर प्रशासन दबाव बना रहा था कि आप रात में ही इसके अंतिम संस्कार को कीजिए। हमने केवल मना कर दिया कि हम करेंगे तो केवल सुबह करेंगे, अब नहीं करेंगे। रीति रिवाज पूरे से रस्मों से पूरे करेंगे इस संस्कार को, अंतिम विदाई है, पर उन्होंने नहीं माना।
लड़की की मां अपनी बच्ची की रस्म रिवाज के साथ विदाई करना चाहती थी। जिस बेटी को हल्दी लगाकर ससुराल विदा करने का सपना संजोया था, उसे अंतिम विदाई के वक्त भी हल्दी नहीं लगा सकी। आरोप है कि करीब 200 की संख्या में पुलिस वाले घर वालों की मांग ठुकराते हुए लाश को रात के दो बजकर बीस मिनट पर अंतिम संस्कार के लिए ले गए और करीब 25 मिनट बाद खुद ही पुलिस ने चिता को आग लगा दी। पुलिस के इस रवैये पर ग्रामीणों में जबरदस्त गुस्सा है। हालांकि इस मामले में प्रशासन अब सफाई दे रही है कि घर वालों के सहयोग से ही लड़की का अंतिम संस्कार किया गया है।
उनके जो बेटे हैं उनसे बात हुई थी और उन्होंने सहमति दी थी कि रात को अंतिम संस्कार कर दिया जाए। उसके बाद इन्हीं की सहमति से उसका अंतिम संस्कार किया गया।
गुनहगार हैवानों और पुलिस प्रशासन की बेपरवाह रवैये का दर्द झेलकर हाथरस की बिटिया दुनिया को अलविदा कह गई। पुलिस चार आरोपियों को गिरफ्तार कर अपनी पीठ थपथपा रही है। योगी सरकार 10 लाख रुपए मुआवजे का ऐलान भी कर चुकी है। एसआईटी जांच का ऐलान भी हो गया है, लेकिन इस दौरान एक बिटिया के साथ जो जघन्य अपराध हुआ उसके लिए हर सजा कम है। Bureau report.